इश्यू मसी के जीवन के बारे में हम पढ़ते हैं, इब्राणियों के पुस्तक में हम पढ़ते हैं कि इश्यू मसी ने जो काम किया है, उससे हमें क्या लाब होता है। आज हम देखेंगे हमारे लिए क्या उत्तम बाते प्रभू इश्यू मसी ने बहुत सारी बाते नहीं, बस चार मुख्य बातों को हम देखेंगे। उससे पहले याद रखें इब्राणियों के पत्री में इश्यू मसी को सर्वोच बताएगे। आज भी बहुत सारे ऐसे पंथ लोग हैं जो सोचते हीं कि इश्यू मसी केवल एक मनुश्य था, जो परमेश्यूर नहीं था। लेकिन यदि आप इब्राणियों के पत्री उसका पहला ध्याय और दूसरा ध्याय दोनों पढ़ेंगे। आपके पास यदि बाइबल है तो आप खोल सकतें पहला दिया है उसका पहला पद और दूसरा पद में लिखा गया है कि परमेश्वर ने पुर्व में अनेक प्रकार से अनेक भविश्य-दक्ताओं के दौरा बापदादों से बात किया लेकिन आज अंतिम दिनों में अपने पुत्र के द्वारा बात किया लेकिन मुख्य बाद तीसरा पत देखे लिखा गया है येश्व मसी के बारे में कि वो परमेश्वर के महिमा का प्रकाश और उसके व्यक्तित्व का चाप है जो अपने वचन से सारे वस्तूओं को संभालता है तो प्रभु परमेश्वर का पुत्र एक शीर्शक है कुछ लोग कन्फ्यूज है कि परमेश्वर का पुत्र कैसे हो सकता है ये केवल एक टाइटल है कि वो परमेश्वर का पुत्र की जयोती परमेश्वर का प्रकाश है इसलिए वो परमेश्वर का पुत्र के के रुप में भी जाना जाता है Bible में, so सर्वोच परमेश्वर है ना केवल सर्वोच परमेश्वर है लेकिन परमेश्वर परमेश्वर का सर्वोच प्रकाशन भी है, Bible में हम कई प्रकाशन को देखते हैं प्रकृति को देखकर हम प्रभू के इस बात की कज्ञान हमें प्रकृति को देख कर मिलता है, हमें बाईवल पढ़ने से प्रकाशन मिलता है, लेकिन हम परमेश्वर का सरवोच प्रकाशन इश्व मसी में तब देखते हैं जब लिखा गया वचन देहधारी हुआ शरीर में आया हमने उसे अपने आंखों से देखा इस प्रकाशन के शिश्यों ने कहा है सर्वोच दाइव प्रकाशन वो सर्वोच महायाजग वे अर्थात पुराने नियम में जो महायाजग थे हारुन के वंश से उनसे बढ़कर है ये बहुत मुख्य था क्योंकि इश्यू मसी ने यहूदियों को कहा था कि जब मेरा शरीर या उसने कहा है यह मंदिर को घिरा दो मैं इसे तीन दिन में खड़ा करूँगा रथात वो अपने शरीर के बारे में बता रहा था यहूदियों अभी भी मंदिर से बंदे हुए थे प्रभु ने चाहा था किसी दिन मैं थर्ड टेंपल के बारे में बताऊंगा आज भी यहूदी लोग जो यशुमसी को ग्रहन ने करते स्विकार नहीं करते वो लोग इंतिजार कर रहे कि एक तीसरा मंदिर बनाए अभी उनके पास कोई मंदिर नहीं है सारे दुनिया के सारे धर्म के लोगों के पास मंदिर है लेकिन यहूदी धर्म में अभी मंदिर नहीं है क्योंकि उनका मंदिर को 70 वे इस्वी में टाइटस जन्रल टाइटस ने जला दिया, खतम कर दिया जिस परकाद इस्व मसी ने भविश्वानी किया कि एक पत्थर के अभी तैयारी कर रहे हैं कि तीसरा मंदिर को इसका भविश्वानी बाइबल में किया गया है। तो याजक पद को आज भी वो सोचते हैं कि वही सरवोच है, लेवी के वन्ष के जो लोग है, वही याजक बन सकते हैं इस परकार। लेकिन इबरानियों के पत्री को आप पढ़ते हैं तो बहुत स्पश्च रूप से बतायागा कि इश्व मसी हारून से बढ़कर बढ़ा महायाजक क्योंकि इश्व मसी का महायाजक पत्र असली है, वो कोई चाया के समान पर चाय के समान नहीं है, लेकिन असली है और हमेशा सरवधा स्थापित रहेगा, हारुन जब बलिदान चड़ाता था, तो उसका बलिदान केवल एक वर्ष के लिए केवल कायम रह सकता था, लेकिन इश्व मसी का बलिदान हमेशा के लिए कायम है इस कारण से केवल वो सर्वोच परमेश्वर सर्वोच दैव प्रकाशन सर्वोच महाया जग लेकिन सर्वोच बलिदान भी है और हमारा सर्वोच उधार करता है अर्था जो ईश्व मसी पर विश्वास करता है वो सरवदा आप इबरानी को पस्तक पढ़ेंगे तो आप ईश्व मसी के सरवच पद के बारे में हम देख सकते हैं पूरे पस्तक में बताया गया कि पुराने नियम के याजक लोगों से पुराने नियम के भविश दखताओं से पुराने नियम के बलीदानों से ईश्व मसी बढ़कर है क्योंकि वो सरवच है तो ईश्व मसी सरवच है तो वो हमारे लिए क्या लेकर आया है हम जल्दी से देखेंगे किवल चार बाते आप स्मरन रख सकते हैं लिखा गया है, इबरानियो 6 अध्याय उसका नववा पद में, कि हे प्रियो, यद्यपी हम ये बाते कहते तो भी तुम्हारे विशय में हम इस से अच्छा और उधार वाली बातों का भरोसा करते हैं, परमेश्वर ने हमारे लिए कुछ बहुत ही उत्तम बातों को रखा है, चालीस में लिखा कि क्योंकि परमेश्वर ने हमारे लिए पहले से एक उत्तम बात ठहराई है, इंग्लीश बाइबल में बताया है, God has prepared for us better things, परमेश्वर ने हमारे लिए better things बना कर रखा है, तियार करके रखा है, जिसे दुनिया के लोग नहीं समझ सकते हैं, लेकिन आज हमें इसे समझना है, तो पहले उत्तम बात को देखेंगे, इब्रयानियों 12 का 24 में लिखा गया है, कि इश्व मसी नई वाचा का मध्यस्त है, और चिड़काओ के उस लहू के पास, इश्व मसी के चिड़काओ का लहू के बारे में बताया गया, इश्व मसी ने अपने इश्व मसी के लहू के द्वारा सुनाए देता है, देखें, पुराने निया में आप देखते हैं, हाबिल और कैन, आदम और हवा के संतान थे, और कैन को बहुत गुसा आया, हाबिल को वो चिड़ गया था, क्योंकि परमेश्व ने हाबिल के सैक्रिफाइस को, हाबिल के ब विश्वास से नहीं, बलकि बस कुछ पास्टर में ऐसे कहा रहा है, या बाइबल में ऐसा लिखा है, इसलिए हम कर रहे हैं, ऐसा सोचेंगे, तो जो परमेश्व ने के पास आता है, उसे विश्वास रखना चाहिए कि वो है, और जो उस पर विश्वास करता है, उनको वो देता है यदि इस बात का विश्वास हमारे हृदाय में नहीं है तो हम प्रभू को कुछ दे भी नहीं सकते हैं। हाबिल ने विश्वास के साथ परमेश्वर को ओफरिंग दिया बलीदान दिया और परमेश्वर ने उसे आशिश दिया इस चीज को धिक कर कैन बड़ा चिड़ गया और कैन ने हाबिल को मा डाला जब हाबिल को उसमें मा डाला तो पाइबल में लिखा गया है कि हाबिल का लह लहु बदला के लिए या नियाई के लिए पुकार रहा था, परमेश्वर को पुकार रहा था, और परमेश्वर ने आकर कैन को पनिश किया, कैन को दंडित किया, सो ये हाबिल के लहु के बारे में हम देखते हैं, नाय नियम में लिखा गया है, ये ब्राइयों के बारा का चौबिस में कि इश्व मसी का लहु रिवेंज नहीं मांग रहा है, इश्व मसी का लहु बदला का पुकार नहीं करता है, इश्व मसी का लहु किस बात का पुकार कर इश्व मसी का लहू कौन सी उत्तम बाते कर रहा है हाबिल का लहू चिला रहा था मुझे बदला चाहिए, मुझे न्याय चाहिए जिसने मुझे मारा है, उसको दंड दो यह हाबिल का लहू चिक चिक कर पुकार रहा था इश्व मसी का लहू क्या पुकार था यह उत्तम वचन हम नाया नियम में देखते हैं इब्राइन्यों के पत्री में लिखा गया है इश्व मसी का लहू हमारे क्षमा की आचना करता है इश्व मसी ने क्रूस पर भी जिस प्रकार से क्षमा याचना किया इश्व मसी का लहू क्षमा की आचना करता है इश्व मसी हमारी श्रमा के लिए पुकारता है यह हम नया नियम में देखते है So, दूसरी बात हम देखते हैं बहुत जल्दी से दूसरी बात इश्व मसी का उत्तम बलिदान पुराने नियम के बलिदानों से भी उत्तम है लिखा गिया है इब्राणियो 9 का 23 में इसलिए आवश्य है कि स्वर्ग में की वस्तुवें के प्रतिरीरूप इनके द्वारा शुद्ध किये जाएं पर स्वर्ग में की वस्तुवें आप इनसे उत्तम बलीदानों के द्वारा पुराने नियम में वो बली चड़ाते थें भेड का बली चड़ाते थें कबूतर का बली चड़ाते थें और उसका लहू को ले जाकर वो मंदिर में भीतर में जो वाचा का संदूक था उस पर छड़कते थें यदि आप पुराने नियम को पढ़ेंगे और एक साल के लिए वो यह आविशक था पुराने नियम में, क्योंकि जो वो मंदिर था और जो वो मंदिर में वस्तुवे थी, वे साब केवल प्रतिरूप थी, वास्तविक्ता नहीं थी. कुलोसियों की पत्री में लिखा गया है कि यह सारी बाते पर्चाएं हैं, लेकिन वास्तविक्ता यिशुमसी है. जब तक यिशुमसी नहीं आया, इन सारी बातों को शिक्षक के रूप में, ताकि इनके द्वारा लोगों को समझ में आएं कि बलिदान का महत्व क्या है. सारे धर्मों में आप देखते हैं, बलिदान का एक प्रति रूप पाया जाता है, ये सारे धर्मों को परमेश्वर तयार कर रहा था कि वो यिशुमसी को समझे, लेकिन दुख की बात है कि जिस प्रकार यहुदी धर्म के लोगों ने भी यिशुमसी को रिजेक्ट कर दिया दुख की बात है कि उस प्रकार संसार में हो रहा है, लेकिन यिशुमसी का बलिदान इन सारी बातों से उत्तम है, क्यों? क्योंकि प्रभु यिशुमसी का लहु, इब्रानियो 9 का ध्याय में अब देखते हैं, उसने पवित रात्मा के दुआरा प्रभु को चड़ाया बलि हमेशा, फिर से बलिदान की जरुरत नहीं है, इसलिए अब कोई बलिदान देने की जरुरत नहीं है, कोई भेड बकरी, कबूतर, इन सारी बातों को बली देने की और जरुरत नहीं है, क्यों? क्योंकि यिशुमसी का बलिदान हमेशा के लिए स्थेरफ, इशुमसी का रखता है कि वो हमें एक शमा प्रदान करता है, बलकि वो हमें नया जीवन देता है, उस लहू के दुवारा हमें नया जीवन प्राप्त करते हैं, तीसरी बात, एक उत्तम वाचा उसने इस लहू के दुवारा बनाई है, आप यदि पुराने नियम में देखेंगे, तो लहू क वाचा के बारे में बताया गया, कि सबसे बलवान एक वाचा था, कोई भी वाचा तोड़ दिया जा सकता है, लेकिन लहू का वाचा, खून का जो वाचा है, जो प्रतिग्या है, उसे कभी तोड़ा नहीं जा सकता, इशु मसी ने हमारे साथ एक लहू का वाचा, अपने लहू को बहा कर, पुराने नियम के याजक लोग तो जानवरों को मार कर उनका लहू छड़कते थे, और कहते थे कि जिस पर गाम मूसा ने किया था, और कहा कि ये वाचा परमेश्वन ने तुम्हारे साथ बांदा, लेकि कोई जानवर का बली नहीं चड़ाया, लेकिन अपने शरीर का बलीदान चड़ाया, और एक उत्तम वाचा बांदा है, जो कभी मिट नहीं सकता, पुरानी वाचा मिट जा रही है, इबरानियों की पत्री में आप आएंगे, लेकिन ये नया वाचा हमेशा के लिए बना रहत इबरानियों 8 का 6 में लिखा गया है, पर उसको उनकी सेवकाई से बढ़कर मिली, क्योंकि वह और भी उत्तम वाचा का मध्यस ठहरा, जो और उत्तम प्रतिग्याओं के सहारे बांदी गई है, तो ये एक नई वाचा है, जो परमेश्वन हमारे से, what is वाचा, वाचा क्या है जब एक पति-पत्नी, जब एक व्यक्ति, एक पुरुष और एक स्त्री का विवा होता है, तो वे एक दूसरे से वाचा बांदते हैं, कि जिन्दगी भर एक दूसरे के साथ रहेंगे, वफादार रहेंगे, और एक दूसरे का देखबाल करेंगे, प्रभु ईश्व मसी ने हमारे साथ वाचा बांदा, तो ये ऐसा वाचा है, जो हमेशा बना रहेंगा, यदि एक विवा हुआ है, पुराने नियम के अनुसार, जब एक पुरुष और स्त्री का विवा हो जाता है, तो वे एक दूसरे से हमेशा के लिए बंदे रहते हैं, जब तक कि एक कमृत्यू यदि पती का मृत्यू हो जाए, तो स्त्री फ्री हो जाती कि फिर से विवा करें, पुनार विवा करें, किसी दूसरे से वो विवा कर सकती है, अगर पुरुष और जाए, इस प्रकार हम पुराने नियम में हम लौ दिखते हैं, जो नया नियम पौलुस ने विद्वाओं से कहा कि तुम फिर से विवा करो, ऐसे अकेले रहने की जुरत ने, तुम अगर तुम फिर से विवा कर सकते हो, तो ये शारिरिक वाचा है, लेकिन प्रभू ईश्व मसी ने हमारे साथ जो भांदा है, वो अनंतिकाल का वाचा, क्योंकि ईश्व मसी कभी मरने वाला नहीं है, ये पुनुरुथान का वाचा है, याद रखें, ये कभी खतम होने वाला नहीं है, हमेशा के लिए, इसलिए उसने कहा, मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूंगा, हमेशा तुम्हारे साथ रहूंगा, और ये उत्तम वाचा है, जो पुराने नियम से बढ़कर है, पुराने न और अंतिम बाद हम देखेंगे एक उत्तम आशा, better hope परमेश्वर के इस वाचा के द्वारा हमें प्राप्त होता है, इसलिए कि विवस्ता ने किसी बात की सिध्धी नहीं की और उसके स्तान पर एक ऐसी उत्तम आशा रखी गई है जिसके द्वारा हम परमेश्वर के समीब जा सकते हैं, पुराने नियम में केवल लेवी लोग और याजक लोग ही परमेश्वर के पास जा सकते थे, बाकी लोग बाहर रहना है, तंबू से बाहर, या मंदिर के जो आंगने वही रह सकते थे, भीतर नहीं जा सकते थे, कोई आशा नहीं उनके लिए, कि कभी भी वो लेकिन आज हमारे ले एक नई आशा है, वो महिमा का आशा हमारे भीतर है, वो कहता है कि तुम परमेश्वर के मंदिर स्वयम हो और परमेश्वर के आत्मा तुम में निवास करता है, वो परमेश्वर का जो महिमा है, पवितर आत्मा तुम में निवास करता है, इसकी कलपना पुराने नियम में कभी नहीं कर सकते थे उत्तम आशा हो हमें देता है और उत्तम आशा क्या है हम देखते हैं लिखा गया है कि पवित्रात्मा एक बयाना है हमारे लिए कि हम आने वाली बातों का अनुभाव आज पवित्रात्मा के द्वारा देख सकते हैं ये उत्तम आशा क्या है इब्रियानियों 11 का 35 में लेका कितने तो मार खाते खाते मर गए कई लोग ईश्व मसी के लिए मारे गए और उन्होंने छुटकारा भी नहीं चाहा क्यों? क्योंकि उन्होंने एक उत्तम पुनरुथान की आशा रखिए इसलिए कि उत्तम पुनरुथान के भागी हो एक उत्तम पुनरुथान आज भी हम देखते हैं परभू कई लोग को मृत्तकों में से जिलाता है आप कई टेस्टिमनी सुनते होंगे कि परमेश्वर के सामर्थ से जो मर गई वो जिन्दा होगे लेकिन ये सारे जो पुनरुथान है वो शाश्वत नहीं है एक दिन उनको भी मरना है जिस पर लाजर को ईश्व मसी ने जिलाया लेकिन वो भी मर गया लेकिन एक पुनरुथान आने वाला है जो उत्तम पुनरुथान है उसकी उत्तम आशा इश्व मसी ने हमें दिया है और वो है जिसके द्वारा हम अनंतकाल के भागी होंगे अनंतजीवन के भागी होंगे उसकी आशा हमें दिया जा रहा है और ये उत्तम पुनुतान क्यों महतवपून है देखे ग्यारा का सोला में लिखा गया है पर वे एक उ नगर तैयार किया है। स्वर्गी देश दिखा रहा है, जिसको वो तैयार कर रहा है, हमारे लिए तैयार कर रहा है। ये इंपोर्टेन रहा है, ध्यान से सुने, क्योंकि तुम कैदियों के दुख में भी धुकी हो, हुए और अपनी संपत्ती भी आनन्द से लुटने दी, या जानकर कि तुम्हारे पास एक और भी उत्तम और सरवदा ठहरने वाले संपत्ती है। पुराने नियम में जो आशिष लोगों को मिलता था, वो भातिक वस्तूओं के रूप में अकसर मिला करता था। पुराने नियम में आशिष ज्यादा तर यदि आप देखते हैं, आशिष धन के रूप में लोगों को प्राप्त होता था। यह नाया नियम में भी है, क्योंकि हम नाया नियम में भी देखते हैं कि ईश्व मसी ने कहा स्वर्गराज की खोच करो और यह सारी बाते तुम ही मिल जाएगी। और लिखा गया है, यदि तुम माता-पिता का आग्याकारी बनोगे, तो पृत्वी पर लंबी आयूज तुम जीओगे, यह आशिष हैं, लेकिन इससे उत्तम और एक आशिष हमारे लिए है, एक उत्तम संपत्ती है, क्योंकि संसार की जो संपत्ती है, वो मिठते जा रही ह हमेशा शास्वत नहीं रहेगी, लेकिन एक संपत्ती है, जो हमेशा बनी रहेगी और वो स्वर्गी इस्तान में लिखा है, यह जानकर कि तुम्हारे पास एक और भी उत्तम और सरवदा ठैरने वाली संपत्ती है, इसलिए संसार की वस्तूओं को पकड़े मत लो, जो धनव संसारिक धन के द्वारा स्वर्गी इस धन को खरीद लेता है, यह कैसा हो सकता है, इशुमसी नहीं का, संसार में तुम धन मत चुपाओ, जहाँ पर कीडे लग जाते हैं, जंक लग जाता है, लेकिन तुम स्वर्ग में अपना धन चुपाओ, और मैं आपको गलतियों है, उसका 6 पत से 10 पत, विशेश रूप से आप 7 पत से देखें, लेकिन हम 6 पत से पढ़ें, जो वचन के शिक्षा पाता है, वो सब अच्छी वस्तों में सिखाने वाले को भागी करें, धोका ना खाओ, परमेश्वा ठटों में नहीं उड़ाया जाता, क्योंकि मनुष जो कुछ पुता है, वही काटेगा, कई लोग सांसरिक भावतिक आशिशों में ही लिप्टे रहते हैं, वो परचाए में दबे़े हुए है, पुराने नियम की जो बाते हैं, वो सारी परचाए के रूप में, वो मिढते जाने वाली बाते हैं, नाया नियम में परमेश्वर हमें अनन्त काल का धर्शन दिखाता है, अनन्त शाश्वत धन का धर्शन दिखाता है, शाश्वत आशिश का, पवितरात्मा की आशिश का धर्शन दिखाता है, और इसलिए वो बताया गया है, कि जो कुछ बोता वही काटेगा, क्योंकि जो अप अपने शरीर के लिए बोता है, यदि आप अपने शरीर के लिए जीते हैं, कि मुझे कपड़े कहां से मुलेंगे मुझे अपने शरीर के लिए ही कुछ काम करना है, तो वो शरीर के द्वारा विनाश की कटनी काटेगा, क्योंकि जो शारीरिक वस्तु हैं, भावतिक वस्तु ह वे सारे मिठते जाते हैं, इसको लेकर कोई नहीं जा सकता है, धनवान को एश्व मसी ने वो द्रिश्टांद कहा था न, धनवान व्यक्ति सोचा कि मैं सारी बातों को भंडार में रखूंगा, तो प्रुभू ने कहा आज तेरी आत्मा ले लिया जाएगा तो ये सब कहा रहे ये किसके रहेंगे, क्योंकि संसार के धन तो हम लेकर स्वर्ग नहीं जाएगा, हम नंगे आएगे, हम नंगे जाएगे, तो इसलिए लिखा गया शरीर के द्वारा विनाश की कटनी काटेगा, लेकिन जो आत्मा के लिए बोता है, वो आत्मा के द्वारा अनंत जीवन की इसलिए लिखा गया नौ और दस पत, अब स्वर्ग में धन कैसा है, हम भले काम करने में साहस ना छोड़ें, भले काम कई प्रकार भले काम है, क्योंकि यदि हम धीले ना हो, तो ठीक समय पर कटनी काटेंगे, भले काम करने के लिए आपका टाइम देना पड़ेगा, आपको सम के दवारा प्रभू का कार्य हो, इश्व मसी ने भले काम किये, और इश्व मसी के भले कामों में कई लोगों ने मदद किया, और लिखा गया दस पत में, इसलिए जहां तक आफसर मेरे हम सब के साथ भलाय करें, विशेशकर के विश्वासी भाईयों के साथ, सो आज पत्री विशेश रूप से इन बातों को हमें सिखाता है, कि उसने हमें उत्तम वचन है, इश्व मसी का लहू हमें उत्तम संदेश सुनाता है, यह मूसा का संदेश नहीं, यह हाबिल का संदेश नहीं, इश्व मसी का लहू का संदेश है, क्योंकि इश्व मसी का लहू एक उ उत्तम पुरुनृत्थान, हम फिर जी उठेंगे, यदि कोई मर भी जाए, वो फिर जी उठेगा, नया शरीर प्राप्त करेगा, और उत्तम पुरुनृत्थान प्राप्त करेगा, उसे कभी मृत्यू उसके पास नहीं आ पाएगा, कोई आसू उनके आसू को पूंच डालेग 11-11 में एक स्वरगी स्थान नगर को उसने तयार किया, वाउ, क्या सुन्दर बात है, परमेश्वन एक देश हमारे तयार किया, इस संसार में हम अपने अपने देश में रहते हैं, अपने अपने गाह में रहते हैं, कुछ लोग के पास जमीन का टुकड़ा है, कुछ लोगों क पास नहीं है, होंग कोंग जैसे शेरन में तो घर मिलना ही सपना ही रह जाता है लोगों का, घर मिलना बहुत मुश्किल है, जमीन का टुकड़ा तो खरीदना ही असंभव है, कोई नहीं खरीज सकता, जमीन का टुकड़ा यहां पर, इंपॉसिबल है, लेकिन 11 का 16 में लिखा कि परमेश्वर तयार कर रहा है, यह जगत परमेश्वर का है, लेकिन स्वर्ग भी परमेश्वर का है, वो स्वर्ग का राजा है, और उस राजा ने यह तैनात किया, उसने यह निर्धारित किया, उस वाचा के कारएं, यह सारी उस वाचा के अंतरगत आशिशे हैं, जो उस आप जब इबराणियों की पुस्तक पढ़ेंगे, अप नया नियम पढ़ेंगे तो इन सारी बातों पर ध्यान देते रहें कि परमेश्वर ने नई वाचा के अंतरगत हमें क्या-क्या आशिशे दिया है। कदर करने वाला है, उस जो वाचा को ध्यान में रखने वाला है और उस वाचा के अंतरगत व्यक्ति के रूप में प्रभु इश्व मसी के वाचा बध लोगों के रूप में हमने जीवन जिया है। प्रभु इस वाचन के द्वारा हमें आशिश देए। उनमें हम लिप्टेन आ रहें। झाल प्रभु बभु इस वाचन के रहें। झाल झाल